राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय आठ, Akshara Brahma Yogo का श्लोक इक्कीस देखते हैं। पहला चरण, अव्यक्तो, अ पूरा है, अव्यक्तो, व्य के बाद में जो है उसका मतलब हुआ आधा क और त पूरा, त पर ई ओ की मात्रा लगाई, अव्यक्तो। इसके बाद में एस जैसा जो ये दिख रहा है वो है अवग्रह, तो अव्यक्तो, तो की मात्रा को अधिक देना उच्चारण में क्योंकि अवग्रह आ गया है। इसके बाद में लिखा हुआ है क्ष यानी क्षत्रिय वाला, जिसको तोड़कर हम क्या लिखते हैं, आधा क और श षटकोण वाला, तो अव्यक्तोक्षर कैसे पढ़ रहे हैं, अव्यक्तो, तो को खींचते हुए आधे क जो क्षत्रिय का है वो आधे क को इसके साथ पढ़ेंगे, कैसे, अव्यक्तोक्षर, शर, जो ये जो शर है वो उसमें श से षटकोण वाला है और र पूरा है, दोनों अक्षर पूरे पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स किया है और आधा का क्षत्रिय का तो के साथ जोड़ दिया। एक बार वापस समझेंगे, अव्यक्तोक्षर, इसके बाद ई, ई के बाद में ई छोटा है, आधा त यू, इत यू, इसके बाद में आधा क, यू के बाद में जो लिखा हुआ है उसका मतलब क्या हुआ, जो अपन ने अव्यक्तोक्षर में देखा, इत यू, आधा क और त पूरा, तो इत युक तस। देखो कैसे पढ़ रहे हैं, ई के साथ में आधा त इत, यू के साथ आधा का युक, त के साथ आधा स तस, इत युक तस। पहला चरण रिपीट करेंगे, अव्यक्तोक्षर इत्युक्तस। सेकंड चरण, त, त पूरा है, त में अ मिक्स करेंगे, त मा who, who के बाद में है विसर्ग, तो ऊ की मात्रा है तो विसर्ग को क्या पढ़ेंगे, who, who लिखा हुआ भी है और विसर्ग भी क्या पढ़ा जाएगा, हु, तमाहु। सेकंड वाले हु को अपने को who who नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तमाहु। ठीक है, आगे प र, पूरे पूरे अक्षर दोनों में अ मिक्स करेंगे, पर मा, माँ के ऊपर है अनुस्वार, ये हिंदी वाला म माँ नहीं है, माँ पर है अनुस्वार, तो आधा म, पर माम, ग पूरा है, ती के साथ आधा म, गतिम। सेकंड चरण रिपीट करेंगे, तमाहु परमाम गतिम। पहला और दूसरा चरण साथ में, अव्यक्तोक्षर इत्युक्तस तमाहुः परमाम गतिम। तीसरे चरण पे बढ़ते हैं, य, य पर है अनुस्वार आधा म, यम, प्रा प्रा प्रा, पर नहीं, प्रा, आधा प य के साथ प्राप्य, य में अ मिक्स कर रहे हैं, प्राप्य, न में वापस अ मिक्स करेंगे, यम प्राप्य न नी व, त के ऊपर आधे र की मात्रा है, उस आधे र को व के साथ पढ़ेंगे निवर त, त के साथ आधा न, निवर्तन्ते। रिपीट करेंगे, यम प्राप्य न निवर्तन्ते। चौथा चरण, तद, त के साथ आधा द, तद, धा, द, ध, त, सबका उच्चारण क्लियर रहना चाहिए। तद, धाम, धाम, म में अ मिक्स किया, पर, पूरे पूरे अक्षर, पर, म के ऊपर है अनुस्वार आधा म, पर मम, पर मम, म म म और म दोनों पूरे पूरे, दोनों में अ मिक्स करेंगे, म म। चौथा चरण रिपीट, तद्धाम परमम मम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, यम प्राप्य न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, अव्यक्तोक्षर इत्युक्तस्तमाहुः परमां गतिं यं प्राप्य न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। एक बार वापस, अव्यक्तोक्षर इत्युक्तस्तमाहुः परमां गतिं यं प्राप्य न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। अब इस श्लोक का अर्थ देखेंगे। हमने पिछले श्लोक में देखा था, इसी के अध्याय आठ के श्लोक बीस में, कि जो ब्रह्मा जी के सूक्ष्म शरीर से अव्यक्त, अनादि और अत्यंत श्रेष्ठ भाव है, वो अव्यक्त रूप ईश्वर है, जो कि इस सृष्टि के नाश होने पर भी, संपूर्ण प्राणियों के नष्ट होने पर भी नष्ट नहीं होते। उसी के बारे में इस श्लोक में आगे बताया रहे हैं भगवान। अव्यक्तोक्षर मतलब वो क्या है? अव्यक्त है, जिसे व्यक्त नहीं किया जा सकता। अव्यक्तो तो के बाद में अवग्रह, तो इसको अपन अर्थ में अ लेते हैं अक्षर, यानी जिसका नाश नहीं होता, तो वो क्या है? अव्यक्त है और अक्षर है।
अव्यक्तोक्षर इति युक्तस, इति यानी इस प्रकार उक्तः कहा गया है। तमाहुः, इसमें आहु, मा में, म में आ की मात्रा तो आहु यानी कहा गया है। वापस उक्त का अर्थ भी कहा गया है और आहुहु का अर्थ भी कहा गया है, ठीक है। परमाम गतिम, उसे क्या कहा गया है? परम गति कहा गया है। पूरा अर्थ क्या हुआ कि जो पिछले श्लोक में बताया था ना, जो अनादि है, अन्य है, अव्यक्त है, उन अव्यक्त और अक्षर रूप को, उन अनादि, अन्य और श्रेष्ठ भाव को अव्यक्त और अक्षर ऐसा कहा गया है, ठीक है। और तमाहु, और उसे परम गति भी कहा गया है। पराम परमाम गति यानी परम गति, आहु यानी कहा गया है। यम प्राप्य, जिसको प्राप्त करके न नहीं निवर्तन्ते लौटना पड़ता है, मतलब जिसको प्राप्त करके नहीं लौटना पड़ता है, कहाँ? इस संसार में। तद धाम, वो धाम, परमम मम, वो परम धाम मम मेरा है। भगवान कहते हैं कि ब्रह्मा जी के सूक्ष्म शरीर से जो अव्यक्त, जो अनादि है, अन्य है और श्रेष्ठ भाव है, जो प्राणियों के नष्ट पर भी नष्ट नहीं होता, वो अव्यक्त और अक्षर ऐसा कहा जाता है, उसे ही परम गति भी कहा जाता है। और जिसको प्राप्त करने पर वापस इस संसार में लौटकर नहीं आना पड़ता, वो परम धाम किसका है? भगवान का ही वह परम धाम कहलाता है। अविनाशी सहज सुखराशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।